Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
पाँच साल तक यहाँ नहीं आया, पूरे पाँच साल।
हम्म।
जो आदमी जीतने के बाद पाँच साल नहीं आया, खाली बात बनाए, इधर उधर घूमे, कार लेके हवाई हवाई घूमता रहे, गांव में जाए ना, तो वो उनको तो जनता ने बिल्कुल ही नकार दिया है।
हम्म।
और जो अभी बीएसपी का सांसद जो यहाँ से लड़ रहा है, वो भी गाजियाबाद से आके लड़ रहा है, उसे जनता जानती ही नहीं है कहाँ से आया है कहाँ से नहीं आया है।
हम्म।
लेकिन आज के दिन कांग्रेस बिल्कुल देश से ख़त्म है। अब जो मर्जी कहते रहे उसे जिंदा करने के लिए, लेकिन आज कांग्रेस का कोई दम नहीं है। कि लोगों ने देखा था कांग्रेस के टाइम में, कांग्रेस की सरकार में सबसे ज़्यादा देश में घोटाले हुए तो कांग्रेस की सरकार में हुए।
न्यूज़ तक की टीम इस वक्त अपनी लोकसभा कवरेज के दौरान amroha में है और amroha में जो भाजपा प्रत्याशी हैं यहाँ से kunwar singh tanwar जी, आज हम उनसे बात करेंगे। तंवर साहब, सबसे पहली बात ये कि पिछला चुनाव हम जानते हैं danish Ali जीते, 2014 में आपकी बहुत अच्छी खासी, 19 में आपकी अच्छी खासी जीत 14 में हुई, 19 में danish Ali आए। इस बार फिर से दाव आप पर लगाया है भाजपा ने, प्रेशर भी फील हो रहा है कहीं ना कहीं?
कोई प्रेशर नहीं है। और बहुत अ, अ, मेरे को जो आशीर्वाद दिया पार्टी ने और ऊपर के नेतृत्व ने, माननीय मोदी जी ने, वो चौदह में भी दिया, उन्नीस में भी दिया और इस बार भी दिया।
हम्म।
तो मैंने जो चौदह में जो चुनाव लड़ा था तो चौदह से ज़्यादा वोट मैंने उन्नीस में ली, ठीक है जी।
हम्म, उन्नीस में आए। हम्म।
और वो किसी कारण से वो चुनाव हम लॉस हो गए थे उस चुनाव में।
हम्म।
और इस बार फिर मेरे को पार्टी ने आशीर्वाद दिया कि मैं यहाँ काम कर रहा हूँ दस बारह साल से, बारह तेरह साल से मैं जन जन से मिला हुआ हूँ, गांव गांव तक मेरी कई मोबाइल डिस्पेंसरियाँ चलती हैं, तो मैं सबको जानता हूँ।
हम्म। हम्म।
फिर दूसरी बार इस बार जो है ना, माननीय मोदी जी ने और योगी जी ने इतना काम किया उत्तर प्रदेश के अंदर, वो जो, अ, दस साल में जो देश को, मतलब वो कहते हैं ना, देश में जितना विकास अब हुआ दस साल के अंदर, वो कभी पहले हुआ नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
तो आज सभी मोदी में हैं, मतलब मोदी जी और योगी जी।
हम्म। हम्म। अच्छा, लेकिन 2019 में danish Ali ने ही आपको हराया था चुनाव, आज फिर उन्हीं के सामने आप चुनाव लड़ रहे हैं। तो हम जब इतिहास होता है किसी भी प्रतिद्वंदी के साथ तो उनकी खामियां और स्ट्रेंथ वीकनेसेस दोनों पता होती हैं। आपको पता है उनकी स्ट्रेंथ वीकनेस क्या है और अब, अब की बार क्या करना है?
देखो मैं आपको बताता हूँ, वो जीत के चला गया यहाँ उन्नीस में, और हम ना ही सांसद, सांसद भी नहीं थे, तो हम यहाँ ही काम करते रहे पाँच साल।
हम्म। हम्म।
वो जीतने के बाद नहीं आया, अब टिकट लेके फिर पाँच साल के बाद आ गया। बसपा से चुनाव लड़ा था, अब बसपा से एक और लड़ रहा है।
हम्म।
तो ये तो क्या है, लोगों को धोखा देते हैं, जीत के चले जाते हैं, वापसी आते नहीं क्षेत्र में। ये दोनों बाहर के हैं, अब जो बसपा से लड़ रहा है वो भी बाहर का है, जो पहले जीत के गया danish Ali वो भी बाहर का है।
हम्म।
उनके यहाँ घर या कहीं कार्यालय या कहीं ऑफिस कुछ नहीं है, कोई ठिकाना नहीं है दोनों का।
हम्म।
और आज दोनों जनता जानती है कि भाई हमारे बीच में हमारे दुख सुख में साथ है, दुख सुख में हम साथ दे रहे हैं, तो पूरी जनता यहाँ उन दोनों को यहाँ से वोट मिलने वाली नहीं है।
हम्म। अच्छा, आपने पिछले दिनों देखा कि अमरोहा में ही danish Ali जब आए थे तो विरोध का सामना उन्हें मुसलमानों की तरफ से करना पड़ा और जो उनकी कैंडिडेसी है उनसे लोग खुश नहीं नजर आए कहीं ना कहीं। तो आपको लगता है जो आप बात कह रहे हैं कि जनता के बीच में जाते नहीं है, वैसी ही बातें तब भी सुनने को मिली थी?
वही मैं, मैं आपको बता रहा हूँ, वो पाँच साल तक यहाँ नहीं आया, पूरे पाँच साल।
हम्म।
जो आदमी जीतने के बाद पाँच साल नहीं आया, खाली बात बनाए, इधर उधर घूमे, कार लेके हवाई हवाई घूमता रहे, गांव में जाए ना, तो वो उनको तो जनता ने बिल्कुल ही नकार दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो अभी बीएसपी का सांसद जो यहाँ से लड़ रहा है वो भी गाजियाबाद से आके लड़ रहा है, उसे जनता जानती ही नहीं है कहाँ से आया है कहाँ से नहीं आया है, और वो यहाँ चुनाव लड़ रहा है।
हम्म। हम्म।
तो वो जब जिसने क्षेत्र ही नहीं देखा, गांव नहीं देखे, मैं एक एक गांव को जानता हूँ, एक एक घर को जानता हूँ, और वो यहाँ चुनाव लड़ रहा है। तो जो पहले पाँच साल गवा दिए इस क्षेत्र की जनता ने, तो मैं जनता से कहना चाहता हूँ अपने अब ये जो समय आपने पाँच साल का ख़राब किया है, तो ये आगे अपनी वोट को अपने सोच समझ करके वोट डालें और क्षेत्र का विकास करवाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
माननीय मोदी जी के जो काम कर रहे हैं उनको देखें, योगी जी के काम देखें, गुंडागर्दी ख़त्म कर दी, सब कुछ ख़त्म हो गया।
हम्म।
तो मैं तो अपील करता हूँ लोगों से।
अच्छा, ये आपको लगता है कि ये जो दोनों ही, अ, बसपा और, अ, कांग्रेस की तरफ से जो मुस्लिम कैंडिडेट्स खड़े किए गए हैं उससे आपको कहीं ना कहीं फायदा हो जाएगा, वोट बढ़ जाएंगे तो?
देखो, हमारी पार्टी में कभी भी ये नहीं हुआ। हमारी पार्टी में सबका साथ सबका विकास, ये हमारा एक मूल मंत्र है।
हम्म।
तो हम सबका साथ देते हैं। आज यहाँ अमरोहा की सभी जनता, सभी समाज मोदी जी के साथ खड़े हैं, योगी जी के साथ खड़े हैं।
हम्म। लेकिन कैसे आप जन जन के बीच जा रहे हैं, क्या कुछ चल रहा है इस वक्त?
गांव-गांव जाते हैं हम, लेकिन गांव में भी जाते हैं, सभा करते हैं।
हम्म।
अब मान कल मोदी जी आए थे हमारे यहाँ, तो मोदी जी को सुनने के लिए पूरा जिले के लोग उमड़ पड़े और इतनी ज़बरदस्त भीड़ थी, आप बता नहीं सकता मैं आपको।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये जो, अ, प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी रैली में मोहम्मद शमी का भी जिक्र किया, आपको लगता है कि, अ, कहीं ना कहीं मुसलमानों, मुसलमान वोट बैंक अगर पूरे राजनीतिक तौर से हम बात करें वो लाने की कोशिश है? 2004 में भी हमने देखा था वाजपेयी जी ने मोहम्मद कैफ का जिक्र किया था अपनी एक रैली में, तब भी चुनाव था।
मैं एक, एक चीज़ बताऊँ, मोहम्मद जो है हमारे यहाँ से बहुत बढ़िया खिलाड़ी है और खिलाड़ी को युवा सब लोग पसंद करते हैं, हम भी पसंद करते हैं।
हम्म।
और मेरे क्षेत्र का है, मेरा नाम होता है इससे। मोहम्मद शमी मेरे यहाँ का है, अमरोहा का है, तो एक मेरे ज़िले का नाम हो रहा है, पूरे वर्ल्ड में मेरा नाम हो रहा है, तो मैं तो खुश हूँ उससे।
हम्म।
और माननीय मोदी जी ने भी यही है कि जो कोई खिलाड़ी है या देश का नाम कर रहा है तो उसका नाम लेने में क्या बुराई है, नाम भी ले रहे हैं, वो हमारे साथ खड़ा है, देश के साथ खड़ा है।
हम्म।
तो ऐसे आदमी का नाम नहीं, हम तो उससे उसको हम चाहते हैं कि भाई हम हम तो उसके घर पे भी जाते हैं।
हम्म।
हुँ?
मतलब ऐसा लगा कि मोहम्मद शमी कहीं ना कहीं पोस्टर बॉय बन गए यहाँ पर अमरोहा में।
नहीं नहीं, मोहम्मद शफी का ये घर है, मोहम्मद शफी ये तो उसका घर है, जिला है।
हम्म, हम्म,
तो जब कल माननीय मोदी जी आए तो उनका नाम तो लेना ज़रूरी है कि जो आदमी हमारा खिलाड़ी है, पूरे नाम कर रहा है हमारे देश का और मेरे ज़िले का भी, और हमारे हमें हमें खुश है मतलब मोहम्मद शफी।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, आपकी संपत्ति को लेकर भी बहुत ज़्यादा चर्चा हमेशा से रहती है, तो इससे क्या मतलब, अ, अपनी संपत्ति की मदद से क्या जो आपकी समाज सेवी इमेज है वो आप मेंटेन करने की कोशिश करते हैं, ऐसा है क्या?
देखो, जो अब वो संपत्ति है वो मैं जो मेरी पड़ी है पहली, जो मेरे नाम है या जो मेरी चीज़ मेरे नाम है, वो तो आप दिखाओगे ही।
हम्म, हम्म,
या आज मतलब व्यापारी आदमी है तो हम व्यापारी भी कर रहे हैं, सेवा भी कर रहे हैं, तो जो जो चीज़ है वो तो दिखानी पड़ेगी ना, आप छुपा नहीं सकते ना उसको।
हम्म, हम्म। लेकिन सबसे महंगा क्या है इस वक्त आपके पास? गाड़ियां हैं, सुना है कि बहुत गाड़ियां हैं।
ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, हम लोगों की सेवा कर रहे हैं, सेवा में लगे हुए हैं। गाड़ी वाड़ी तो मैं एक गाड़ी में चलता हूँ खाली।
अच्छा अच्छा, अंत में बस ये बताइए कि इस बार जीत का मंत्र आपके लिए क्या है danish Ali को हराने के लिए?
हमारी सेवाएं चल रही है, जीत का मंत्र और दू, दूसरा माननीय मोदी जी ने देश के लिए जो काम किया है और योगी जी ने जो प्रदेश के लिए काम किया है, ये जीत का मंत्र है।
आप क्या चाहते हैं कि लोग आपके ही चेहरे पर वोट करें या मोदी फैक्टर जो है वो सबसे ऊपर प्रिवेल करेगा?
देखो, मोदी जी का, योगी जी का, उन उन्होंने जो काम किए हैं और मैंने जो काम किए, तो जनता सबको मिला रही है, सबको देख रही है भाई कौन कैंडिडेट है जो जनता के बीच में आ रहा है, जनता की सेवा कर रहा है, और कौन देश को सेवा कर रहा है, कौन प्रदेश की सेवा कर रहा है।
हम्म, हम्म।
तो लोग सोच समझ करके निर्णय लेकर के आज भाजपा के साथ हैं, मोदी जी के साथ हैं, योगी जी के साथ।
मतलब दोनों फैक्टर जरूरी है, सांसद भी और देश में प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा भी।
भाई वो तो चेहरा नहीं है जी, वो चेहरा क्या है, वो देश को कहाँ से कहाँ लेके आए दस साल में, आप देख लो नहीं, दो हज़ार चौदह से पहला भारत देख लो और दो हज़ार चौदह के बाद का भारत देख लो, दस साल में कितना बदलाव हुआ देश के अंदर।
जब वोट कर हम्म,
आज हमारी ऐसी ऐसी स्कीम माननीय मोदी जी ने चलाई है जो हमारी बहनें दस दस किलोमीटर तक पानी लाती थी राजस्थान में, जगह जगह पानी पीने का नहीं होता था। आज हमारे माननीय मोदी जी ने और हमारी सरकार ने घर घर तक जल पहुंचा दिया पीने के लिए। बहुत बड़ी स्कीम है जी।
हम्म। अच्छा, आप भी कभी कांग्रेस में हुआ करते थे, आज वही, अ, danish Ali ने कांग्रेस हाल में ज्वाइन कर लिया बसपा से, कैसे देखते हैं सबको?
देखो, कोई ना कोई किसी न किसी पार्टी में पहले रहा, कोई किसी पार्टी में रहा, कोई किसी दल में रहा, लेकिन आज के दिन कांग्रेस बिल्कुल देश से ख़त्म है।
क्यों हाँ। हम्म,
अब जो मर्जी कहते रहे उसे जिंदा करने के लिए, लेकिन आज कांग्रेस का कोई दम नहीं है।
हम्म,
कि लोगों ने देखा था कांग्रेस के टाइम में, कांग्रेस की सरकार में सबसे ज़्यादा देश में घोटाले हुए तो कांग्रेस की सरकार में हुए।
हम्म,
तो कांग्रेस ने उस टाइम जब पीछे 2014 से पहले सरकार कांग्रेस की थी तो रोज़ घोटाले आते थे, रोज़ अखबारों में, रोज़ टीवी में हम रोज़ देखते थे।
हम्म,
ये है।
और राहुल गांधी और akhilesh yadav danish Ali के लिए प्रचार कर रहे हैं, दूसरी तरफ प्रधानमंत्री मोदी खुद आपके लिए प्रचार कर रहे हैं, दम कहाँ है ज्यादा?
उन्हें कोई पूछ, जब मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, कांग्रेस का और समाजवादी का कोई, कोई नहीं पूछ रहा ना, ना कोई नहीं, कोई नहीं।
कोई नहीं पूछ रहा, कोई वजूद नहीं है आपको लगता। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।